बैंक से संबंधित कुछ जानकारियाँ। जी हाँ दोस्त, इस वीडियो में मैं आपको बैंक के जो छोटे-छोटे वर्ड होते हैं जो आपको काफ़ी कंफ्यूजन करते हैं, उनका पूरा नाम क्या होता है और उसका मतलब क्या होता है उसे मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला है AEPS, जिसका पूरा नाम आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम होता है, यानी कि आधार कार्ड के माध्यम से जो पैसे की निकासी की जाती है, पैसे को जमा किया जाता है और आपके बैंक अकाउंट में कितने पैसे जमा है सारे कुछ डिटेल्स आपको बताया जाता है। तो वह जो माध्यम होता है उसे AEPS कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट समझते हैं भीम। जिस तरह से आप गूगल पे, फ़ोन पे से किसी दूसरे व्यक्ति को पैसे भेजते हैं या फिर मंगाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो वैसे ही भीम एप्लीकेशन है। ये एप्लीकेशन यूपीआई बेस है, यानी कि यूपीआई के आधार पर ये काम करता है। भीम एप्लीकेशन को भारत सरकार के द्वारा बनाया गया है, जिसका पूरा नाम भारत इंटरफेस फॉर मनी होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे है सीबीएल है। क्या है? सीबीएल। यहाँ पे लिखना छूट गया था। तो यहाँ पे सीबीएल का पूरा नाम जो है कमर्शियल बिल ऑफ लेडिंग होता है। नेक्स्ट है बीसीए, जिसका पूरा नाम बेसलाइन क्रेडिट असेसमेंट होता है। और नेक्स्ट है यहाँ पे CASA, दोनों एक साथ में है। तो CA का पूरा नाम है करेंट अकाउंट और SA का पूरा नाम है सेविंग अकाउंट। इसे आप तो बहुत बार सुने ही होंगे या फिर इसका इस्तेमाल तो आप किए ही होंगे। OTP, OTP का नाम जो होता है पूरा वन टाइम पासवर्ड होता है। जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं कि OTP यहाँ पर 6 डिजिट का आया है। यहाँ पर नाम से यह स्पष्ट है वन टाइम पासवर्ड, यानी कि यह एक समय के लिए वैलिड होता है। जब आप कोई काम करते हैं या फिर आप OTP मंगाते हैं तो यहाँ पे यहाँ पे समय भी लिखा होता है कि यह OTP जो है 10 मिनट के लिए वैलिड है, कि 5 मिनट के लिए वैलिड है या फिर 5 सेकंड के लिए वैलिड है। इसका इस्तेमाल एक ही बार किया जाता है। नेक्स्ट है DTC, जिसका पूरा नाम डायरेक्ट टैक्स कोड होता है। नेक्स्ट है FLL, foreign institutional investor. और अगला है GSTN। जी हाँ दोस्त, इसे आप GST
से संबंधित इसमें आपको कई बार जो बिलिंग होता है उस पर आपको ये लिखा हुआ मिलेगा GSTN। तो इसका पूरा नाम क्या होता है इसे आप जान ले। तो GSTN का पूरा नाम जो है goods and services network bank of India होता है।
नेक्स्ट है यहाँ पे IPO। यह शब्द भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है और आपको भी यह काफ़ी कंफ्यूजन करता होगा। तो IPO का पूरा नाम जो है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग होता है। इसमें आपको जो है निफ्टी 50 और सेंसेक्स जैसे आपको शब्द देखने के लिए मिलते हैं। ये जो वर्ड होते हैं इसमें आपको इसके साथ साथ BSE यानी कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और उसके बाद से आपको NSE यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, ये सभी शब्द आपको सुने भी होंगे।
और इसके बारे में यदि आप डिटेल से जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करें और आने वाले समय में मैं आपको इस पर भी वीडियो बना कर दूंगा कि कोई भी कंपनी जो होती है अपना आईपीओ क्यों लॉन्च करती है। और शेयर बाजार ये जो है टोटल शेयर बाजार से ही रिलेटेड है, तो शेयर बाजार में प्रॉफिट किस तरह से कमाया जाता है। चलिए नेक्स्ट समझते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आईपीओ जो है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग अभी के टाइम में ये ओपन हुआ है स्टार हेल्थ इंश्योरेंस, इंश्योरेंस का। और यहाँ पे इसका प्राइस रेंज दिया गया है और इश्यू साइज है। ये सारे कुछ अभी आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, फिर भी इसको जान लें और आने वाले वीडियो में इसे काफ़ी अच्छे से कवर कर लेंगे। तो चैनल को सबसे पहले तो आप सब्सक्राइब करके रख लीजिए। नेक्स्ट है जीएनपी, जिसका पूरा नाम ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट होता है। और अगला है आई इंडियन बैंक एसोसिएशन होता है।
बी
और नेक्स्ट है आईएमएफ, जिसका पूरा नाम इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड होता है। और अगला है केसीसी, जिसका पूरा नाम किसान क्रेडिट कार्ड होता है। ये सभी शॉर्ट फॉर्म है। और इस चैनल के प्लेलिस्ट में आपको ऐसे बहुत सारे वीडियोस देखने के लिए मिल जाएंगे जो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा उस वीडियो को देखकर, और अपना नॉलेज भी आप काफ़ी अधिक इंक्रीज कर पाएंगे। केवीपी, जिसका पूरा नाम किसान विकास पत्र है, LCR liquidity coverage ratio ratio होता है। और अगला है लैब। लैब का जो पूरा नाम है लोकल एरिया बैंक है। MFI micro finance institution, यानी कि जो जो कंपनी छोटी है, यानी माइक्रो बहुत छोटे मात्रा में पैसे लोन पे देते हैं, माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशनल वह कहलाते हैं जो छोटे होते हैं। और नेक्स्ट है मुद्रा। मुद्रा ये शब्द आपने कई बार सुने होंगे।
होंगे।
Micro units development and refinance agency होता है। नेक्स्ट है एम पिन। एम पिन का पूरा नाम मोबाइल पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है। ये सभी जो हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना। तो यहाँ पे मैंने एक इमेज रखा है जो कि योनो एसबीआई में है। तो यहाँ पे जब आप एम पिन दर्ज करते हैं, यानी कि अपना मोबाइल पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर, तो आप इसमें एक्सेस कर लेते हैं, यानी कि लॉगिन हो जाते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे स्विफ्ट है, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इसका पूरा नाम society for world wide inter bank financial telecommunication होता है। यानी कि जब आपको पैसा किसी फॉरेन कंट्री से अपने कंट्री में ट्रांसफ़र करना है या फिर मंगवाना हो तो वहाँ पर आपको स्विफ्ट कोड का ज़रूरत पड़ता है। जैसे कि अमेरिका में पैसा तो डॉलर चलता है, तो आप इंडिया में तो यहाँ पे रुपीज़ हैं। इंडिया में क्या है, यहाँ पे इंडिया में रुपया चलता है। तो यदि आप पैसा डॉलर में कमाते हैं तो आपको यहाँ पे एक्सचेंज करना पड़ता है, यानी कि आपको विंडी इंडियन रुपीज़ में चाहिए तभी आप उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको स्विफ्ट कोड चाहिए। स्विफ्ट कोड कैसे मिलेगा और यह यदि आप जानना चाहते हैं कि आपके नज़दीकी में जो बैंक है उसका स्विफ्ट कोड आपको कैसे मिलेगा, आप कैसे जान सकते हैं, तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करें। और चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करें। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में।